hello dosto mai satish और आप देख रहे हो everythingbysk यूट्यूब चैनल। आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा vn application से प्रोफेशनल थ्री डी intro kaise banate hai। अगर आप भी प्रोफेशनल थ्री डी intro बनाना चाहते हो अपने चैनल के लिए तो बना सकते हो। पहले इस intro को आप देख लो। तो इस तरीके का intro बनाने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं, नॉर्मल मैं जो बता रहा हूँ उस स्टेप को आपको फॉलो करना है, फिर आप बना पाओगे अपने चैनल के लिए इस तरीके का intro. तो चलो मैं video स्टार्ट करता हूँ। कुछ भी पूछना चाहोगे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और video अच्छी लगी तो video को लाइक जरूर से कर देना। तो सबसे पहले आप vn application को जैसे ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। प्लस के आइकॉन पे आपको टच करना है, न्यू प्रोजेक्ट पे टच करना है। जैसे न्यू प्रोजेक्ट पे आप टच करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे इस video को सेलेक्ट कर लेना है। ये video आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से इजिली आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ पे जैसे सेलेक्ट करोगे तो ये video आपको यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे तीर चिन्ह के निशान पे आपको टच कर देना है। जैसे ही तीर चिन्ह के निशान पे टच करोगे आपके टाइमलाइन पे ला के रख देगा। अगर मैं इसको प्ले करूं तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। ये एक तरीके का टेम्पलेट है, इसका यूज आप कर सकते हो अपने चैनल का intro बनाने के लिए। किसी भी तरीके का कॉपीराइट क्लेम या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा। अब यहाँ पे आपको इसको कैसे बनाना है अपने चैनल का intro, इसके लिए आपको video को सही से देखना होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका जो टाइमलाइन है उसको थोड़ा सा जूम कर लेना है ताकि प्रॉपर तरीके से इस पे आप वर्क कर पाओ। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा टाइमिंग, ओके। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देखोगे तो ये यहाँ तक जो है 2.50 सेकेंड तक आपको प्ले कर लेना है। ये देखो कुछ यहाँ तक, ओके। यहाँ तक प्ले करने के बाद में अपने चैनल के लिए लोगो लेके आओगे आप। तो लोगो आप कैसे ला सकते हो, तो आपको पता होगा वीडियोस के ऊपर वीडियो या फिर वीडियोस के ऊपर फोटो लाने के लिए इस वाले लेयर के ऊपर ट्रैक के ऊपर हम टच करते हैं। इसके ऊपर आप जैसे ही टच करोगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई देगा। पहला ऑप्शन यहाँ पे वीडियोज एंड फोटो पे आपको जाना है। यहाँ पे जाने के बाद में फोटो पे जाना है। तो जिस भी जगह पे आपके चैनल का लोगो है वहां से आप सेलेक्ट कर लोगे। तो इसको हमने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। जैसे सेलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा इस video के अकॉर्डिंग इसका जो टाइमिंग है बहुत कम है, तो आप इसके ड्यूरेशन इसके ऊपर टच कर, लोगो के ऊपर टच करने के बाद इस तरीके से आप ड्रैग करके बढ़ा सकते हो। अब हमारा जो video है वो कुछ इस तरीके का है। देखो पहले आप प्ले करके मैं एक बार दिखाता हूँ। कुछ इस तरीके का हमारा video है। अब इसमें मैं इसको सेट करूंगा बाय डिफॉल्ट एकदम अच्छे से, ठीक है। तो अब इसको जो टाइमलाइन है उसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि अच्छे से समझा पाऊं। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले देखो यहाँ पे आ रहे हो, इस लोगो के ऊपर टच करोगे और यहाँ पे एक की फ्रेम ऐड करोगे। की फ्रेम ऐड करने के बाद में अब यहाँ से थोड़ी दूर प्ले करो हल्का सा। देखो यहाँ तक प्ले करने के बाद, देखो यहाँ तक प्ले करने के बाद में इसका जो कुछ इस तरीके से साइज है थोड़ा सा इंक्रीज करो इस तरीके से, ओके। यहाँ से इंक्रीज करने के बाद में इसको बाय डिफॉल्ट एकदम सेंटर में लेके आ जाना है। चाहे इधर उधर मूव करोगे तो ऑटोमेटिक आपको सेंटर में मिल जाएगा। ये देखो सेंटर में आ गया। इस तरीके से बढ़ाने के बाद में अगर आप video प्ले करते हो तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर टच करना है। देखो हमने जहाँ पे की फ्रेम लगाया था वहाँ थोड़ी दूर आगे बढ़ने के बाद में मैं क्या करूँगा, इस लोगो को कट कर दूंगा।
कट कर दूंगा। कट करने के बाद में अब जो आपका लोगो है वो दो पार्ट में डिवाइड हो चुका है। पहला ये छोटा वाला पार्ट है जिसमें हमने की फ्रेम लगाया है, ओके, और दूसरा ये वाला पार्ट है जिसमें हमने कुछ नहीं लगाया। अब मैं क्या करूंगा, इसके ऊपर मैं टच करूंगा, इसके ऊपर टच छोटे वाले पार्ट के ऊपर, यहाँ पर टच करने के बाद में इस तरफ आऊँगा मैं और एक ऑप्शन आपको मिलेगा ब्लेंडिंग का। ब्लेंडिंग के ऊपर टच कर लेना और यहाँ पे बहुत सारे मोड दिया हुआ है। अब यहाँ पे किसी भी मोड का यूज़ कर सकते हो, आपके लोगो और आपके intro के अकॉर्डिंग जो आपको फिट बैठ रहा है वो आप कर लेना। ये देखो मैंने ये वाला सेलेक्ट कर दिया। अब अगर मैं वीडियो प्ले करता हूँ तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। ये देखो अभी भी जस्ट आ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर मैं टच करूँगा। अब बड़े वाले पार्ट के ऊपर टच करना है, यहाँ पे आपको मोशन दिखाई दे रहा है, मोशन के ऊपर टच करना है। यहाँ पे फेड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, फेड के ऑप्शन पे जा करके इसको थोड़े से कम कर दो। यहाँ पे देखोगे तो टू पॉइंट सेकेंड कर दो, पॉइंट टू सेकेंड कर दो। अब अगर आप प्ले करते हो तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, जो काफ़ी अट्रैक्टिव हो चुका है। अगर मैं वीडियो प्ले करता हूँ तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। ये देखो कुछ इस तरीके से जो बन चुका है। अब आपको क्या करना है, अपने चैनल का नाम ऐड करना है। तो चैनल का नाम यहाँ से आपको लाना है, तो यहाँ तक प्ले कर लेना है। यहाँ पे आपको टाइमिंग सेट कर देनी है। यहाँ देखो जैसे ही आपका पिक्चर इनेबल हुआ, ओके, अब आपको यहाँ पे आपके चैनल का नाम आना चाहिए। तो इसके लिए आप टी प्लस के ऊपर टच करोगे, टी प्लस के ऊपर टच करो और टेक्स्ट के ऊपर टच करो। यहाँ पे आप अपने चैनल का नाम एड सब हेडिंग में नहीं, हेडलाइन में दो। अब यहाँ पे टच करने के बाद में जो भी आपके चैनल का नाम है वो पहला लेटर कैपिटल लिख देना, ठीक है, everythingbysk, ओके। अब यहाँ पे मैंने राइट टिक कर लिया। अब देखो यहाँ पे राइट टिक करने के बाद यहाँ पे आप एक काम करना, अगर आप इसमें स्टाइल ऐड करना चाह रहे हो, जैसे फॉन्ट चेंज करना चाह रहे हो, तो यहाँ से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो। देखो यहाँ पे हो सकता है आप अपना फॉन्ट यूज़ करना चाह रहे हो तो अपना फॉन्ट भी यूज़ कर सकते हो। ये देखो कुछ इसमें बहुत सारे फॉन्ट दिया हुआ है, जो भी फॉन्ट आपको लगता है सही उसको आप यूज़ करो, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैं ये वाला रहने दूंगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो ट्रिपल कलर है, ट्रिपल कलर के ऊपर मैं आऊँगा और यहाँ पे देखोगे तो शैडो है, शैडो इसमें से या फिर मल्टीपल कलर है, इसमें से कुछ भी ऐड कर सकते हो। यहाँ से मान लो मैं शैडो थोड़ा सा ऐड करना चाह रहा हूँ कुछ इस तरीके का, तो मैंने ऐड कर दिया। अब आपको क्या करना है, देखो कुछ इस तरीके से ये दिखाई दे रहा है आपको, है ना। ये देखो कुछ इस तरीके से मैं प्ले करता हूँ तो कुछ इस तरीके से, लेकिन इसमें कुछ भी एनिमेशन नहीं है। तो अब आप क्या करोगे, ये जो हमने अभी नाम लिखा है इसके ऊपर आप टच करोगे और मोशन के ऊपर टच करोगे। मोशन के ऊपर टच करने के बाद में यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देगा आपको। एक बार एक ही वाले बटन पे आप चार बार टच करोगे तो चार तरीके का एनिमेशन दिखाएगा आपको। इन एनिमेशन में आपको जो भी रखने का मन है वो आप रख सकते हो। मैं सजेस्ट नहीं करूंगा कि कौन सा आप रख, रखना चाहोगे, अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा रखना चाहोगे। मैं, मैं तो ये वाला रखना चाहूँगा, तो ये वाला मैं जैसे रखूँगा तो अब अगर आप वीडियो प्ले करते हो तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा, जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ओके, अब आपको इसमें क्या करना है, इसको एडजस्ट कर लेना है। देखो ये अभी जो है वो बहुत बड़ा है, तो इस तरीके से आपको नीचे की तरफ एडजस्ट कर देना है, ओके, सेंटर में। ओके, तो ये हमारा intro बन के तैयार हो चुका है, लेकिन इसमें अभी भी म्यूजिक नहीं ऐड हुआ है। तो म्यूजिक ऐड करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, म्यूजिक वाले सेक्शन पे जाएंगे।
म्यूजिक वाले सेक्शन पे जाने के बाद में यहाँ पे तीन बटन दिखाई दे रहा है आपको, music, effect and record. Music वाले सेक्शन पे फिर से टच करना है। यहाँ पे भी तीन ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आपको ऑनलाइन चाहिए, वीएन एप्लीकेशन की तरफ से जो ऐड किया गया है उसको आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। किसी भी तरीके का आपको कॉपीराइट नहीं मिलेगा, ठीक है। नॉर्मल आप इसका यूज़ कर सकते हो। या फिर अगर आपके फ़ोन में कोई म्यूजिक है तो माई म्यूजिक पे जा करके उसको आप सर्च कर लो, देख लो कहाँ पे है, कौन सी जगह पे है। तो यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे म्यूजिक है, मुझे खुद ही नहीं पता कौन सा म्यूजिक कहाँ पे है। ओके, तो मैं यहाँ पे मैं क्या करूँ, कोई सा भी म्यूजिक ऐड कर दे रहा हूँ थोड़ी देर के लिए ताकि आपको मैं समझा पाऊँ। ओके, तो ये ले लेता हूँ मैं। ओके, तो मैं थोड़ी देर के लिए ये वाला म्यूजिक सेलेक्ट करूंगा। तो यहाँ पे मैं यूज़ के ऊपर मैंने टच किया और ये जितने दूर तक आप रखना चाहते हो उतने दूर तक रख लो और यहाँ से ओके कर दूंगा। अब मैंने क्या किया, एक म्यूजिक लेके आया और उसको मैंने सेलेक्ट कर दिया। अब मैं अगर वीडियो प्ले करता हूँ तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। मुझे पता है ये म्यूजिक इसमें फिट नहीं बैठ रहा है, जो मैंने आपको पहले प्ले किया था वो काफ़ी अच्छा था, लेकिन ये वाला जो है वो वीडियो में था। मैं चाहूँ तो एक्सट्रैक्ट कर सकता हूँ, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, है ना। तो इस तरीके से आप अपने चैनल का intro बना सकते हो, म्यूजिक ऐड कर सकते हो। अगर आपको साउंड डिजाइनिंग के ऊपर वीडियो चाहिए तो मैं मुझे बताना, किसी भी सॉन्ग का साउंड डिजाइन करके intro वाला साउंड आप कैसे बना सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। इस तरीके का वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तो इस video में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट video में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, साथ में अपनी फैमिली मेंबर का ख्याल रखना। Bye bye and take care.